Hello everyone, welcome to my channel Agri Step Up. तो आज हम लोग Red Tape के बारे में जानेंगे। तो आपने बहुत से न्यूज़ में सुना होगा कि India has too much red tape, industry needs too many clearance, India has incredible potential but too much red tape. तो यहाँ Red Tape का मतलब क्या है? Red Tape जो है एक ईडियम्स है, ठीक है। इसका मतलब होता है ऑफिशियल रूल्स और bureaucratic procedures when they seem unnecessary and cause delay, specially which stop you to complete your work easily और क्विकली। तो बहुत से फॉर्मेलिटीज़ के कारण डिले होता है वर्क में, जैसे paper work, form fill up करना होता है, एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ चार्ज लगता है, कहीं अप्लीकेशन सबमिट करना पड़ता है। तो बहुत सारे एग्जाम्पल से आप जो है Red Tape को समझ सकते हैं। जैसे आपको अगर कंपनी कोई सेटअप करनी है तो बहुत से इंटरमीडियरीज़ को ब्राइब देना होता है, वीज़ा और पासपोर्ट अगर लेना हो या फिर कोई लाइसेंस लेना है, है ना, जैसे कोई लीगल डॉक्यूमेंट भी लेना है तो बहुत से स्टेप से गुजरना पड़ता है। बहुत से ऑफिस जाओ, लंबी लाइन में लगो, है ना, पेमेंट करना होता है, तो काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है। मतलब एक लाइसेंस लेने के लिए हो सकता है कि आपको टू वीक्स लग जाए। हालांकि डिजिटल वर्ल्ड और ऑनलाइन वर्क ने काफ़ी हद तक Red Tape को कम किया है। तो बहुत कोई समझते हैं कि Red Tape केवल नेगेटिव सेंस में यूज़ होता है, लेकिन यहाँ आप देखेंगे कि गुड Red Tape जो है, Red Tape के कुछ पॉजिटिव वैल्यू भी हैं। तो क्या बेनिफिट है इसके? तो अगर पेपर वर्क सही रहता है तो आगे का काम जो है कोई रिस्क नहीं रहता आगे के काम में, और जो वर्क होगा प्रोडक्टिव वर्क होगा, करेक्शन के चांस होंगे। मतलब Red Tape जो है वो बैलेंस के लिए ज़रूरी है, स्टेबिलिटी के जल के लिए ज़रूरी है, है ना। तो बैड Red Tape तो आप जानते हैं कि वो काम को स्लो कर देता है। जैसे आप कोई एग्जांपल से समझे कि अगर आपको कोई कैफ़े ही खोलना है तो आपको अल्कोहल के लिए लाइसेंस लेना पड़ेगा, म्यूज़िक प्ले करने के लिए लाइसेंस लेना होगा, सब चीज़ के लिए लाइसेंस चाहिए। तो आपका काम जो है वो स्लो हो जाएगा, बहुत से जगह परमिशन लेने के लिए जाना पड़ेगा, है ना, ऑफिस में। तो और hindrance in smooth work, missed opportunities, मतलब इतना डिले हो जाता है कभी कभी कि कोई कोई काम जो है हाथ से निकल जाता है। Involve too many parties, frustration, extra charge, है ना। तो इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है? इसका ओरिजिन जो है स्पेन के किंग चार्ल्स फिफ्थ से हुआ, जो Red Tape का यूज़ इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट को बाइंड करने के लिए किया करते थे। सिमिलरली ब्रिटेन में भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट को Red Tape से, रेड रिबन से बांधा जाता था। तो ब्रिटेन जो है इंडिया पे रूल किया है, तो कहीं ना कहीं वहीं से इंडिया में भी ये चीज़ आया है। Thank you everyone.